So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जो यहाँ पर बिल्कुल स्प्लिट होने वाला है, फोर एस टू वन का स्प्लिट होगा। साथ ही बात करेंगे सेल की और गेल इंडिया लिमिटेड के बारे में, यहाँ पर इनके लॉन्ग टर्म के टारगेट्स क्या हो गए उन्हें हम डिस्कस करेंगे और साथ ही एक ऐसे शेयर की बात करेंगे जो जिसमें शेयर्स अलॉट हो रहे हैं। सो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को गाइस सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, वीडियो की शुरुआत करेंगे हम संघी इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड में। संघी इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड में अगर देखें तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ सामने आ रही है। यहाँ पर स्टॉक में एक बड़ा जंप हमें देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बिल्कुल स्टॉक अलॉटमेंट्स हो रहे हैं इस कंपनी के। यहाँ पर अगर देखें सेवेंटी पॉइंट ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। यहाँ पर अगर बात करें वन पॉइंट थर्टी रुपीज़ के अराउंड शेयर में एक अच्छा उछाल देखने को मिला है वन पॉइंट एटी नाइन परसेंट के हिसाब से। यहाँ पर न्यूज़ आ रही है अलॉटमेंट की, board of Sanghi Industries approve allotment of 73.26 lakh equity shares. तो बिल्कुल यहाँ पर अलॉट करेंगे और ये मीटिंग यहाँ पर हुई थी, बिल्कुल कल के दिन ये मीटिंग हुई थी और शाम के वक्त यहाँ पर न्यूज़ आ गई और यहाँ पर बोर्ड बिल्कुल अलॉट करेगा 73.26 लाख इक्विटी शेयर्स अलॉट। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, तो देखना होगा क्या इम्पैक्ट पड़ता है इसके, बट अपनी वॉच लिस्ट में से ज़रूर रख लेना। बढ़ते आगे अब बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जो बिल्कुल स्प्लिट होने वाला है। बिल्कुल स्प्लिट का अनाउंसमेंट हो गया है और यहाँ पर जो स्प्लिट की एक्स डेट है वो है 6 जनवरी 2023। बिल्कुल 6 जैन 2023 को यहाँ पर स्टॉक स्प्लिट होगा। फोर एच टू टू का यहाँ पर है। अगर आपके पास इस कंपनी के दो शेयर हैं तो वो दे, दो शेयर यहाँ पर चार शेयर्स में टूट जाएंगे और कंपनी के टोटल आपके पास होंगे चार शेयर। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर एक बड़ी बड़ी खबर है। फोर एच टू टू का बोनस यहाँ पर सॉरी स्प्लिट होगा ये शेयर। तो यहाँ पर कंपनी का नाम क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो, एक स्पेशलिटी केमिकल्स में यहाँ पर सेक्टर की कंपनी है, केमिकल सेक्टर की कंपनी कह सकते हैं। और यहाँ पर कंपनी का नाम है Supreme Petrochem Limited. Supreme Petrochem Limited है कंपनी का नाम। और यहाँ पर कंपनी स्प्लिट होगी और यहाँ पर अगर देखिए कंपनी ऑलरेडी यहाँ पर काफ़ी बड़े प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, seven hundred and ninety one point twenty rupees के अराउंड कंपनी यहाँ पर ट्रेड कर रही है seventeen point seventy five rupees के अराउंड। जो रिटर्न्स भी इसने दिए हैं two point twenty nine percent के हिसाब से एक अच्छी ग्रोथ देखने को हमें मिली है। सो गाइज़ यहाँ पर हमने स्प्लिट शेयर अलॉटमेंट शेयर्स की बात कर ली। अब बात करेंगे सेल की।
सो गाइस, अब बात होंगी steel authority of India limited के बारे में। Steel authority of India limited, यहाँ पर अगर देखिए ये स्टील सेक्टर का बेहतरीन शेयर है, गवर्नमेंट के महारत्न में आता है। इनके लॉन्ग टर्म के टारगेट क्या हो सकते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, बिल्कुल यहाँ पर इनके लेवल्स के साथ। यहाँ पर स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सीजन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इसने क्लोजिंग दी है 82.80 रुपीज़ के अराउंड। रिटर्न्स अच्छे हैं। यहाँ पर अगर देखेगा इस one point seventy five rupees के हिसाब से स्टॉक यहाँ पर पड़ा है, 2.16% के हिसाब से ग्रोथ हमें देखने को मिली है। बिल्कुल यहाँ पर तगड़ी ग्रोथ के साथ ये शेयर्स बढ़े हैं, आगे हमें इनमें और अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। साथ ही बात करें पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर तो पिछले पाँच दिनों में शेयर काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स दे चुका है। यहाँ पर अगर देखें पहले साइडवेज कंसोलिडेट किया, उसके बाद स्टॉक ने एक अच्छा हाई लगाया, फिर साइडवेज चला, फिर स्टॉक ने अच्छा मोमेंटम बताया है, फिर साइडवेज चला और यहाँ से फिर एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है। बट यहाँ पर थोड़ा वेट करना होगा, किस पर्टिकुलर लेवल पे आपको बाय करना चाहिए इस वीडियो में बताऊंगा। और पिछले स-, पाँच दिनों में तो बिल्कुल सात रुपये पचहत्तर पैसे तक ये शेयर बढ़ गया है गाइस, 10.33% के हिसाब से। आगे भी ये कंटिन्यू कर सकता है, बट थोड़े लेवल समझना हो गया तो करते हैं लेवल को डिस्कस। सो लेवल को देखें उससे पहले आप देख लो कि स्टॉक किस लेवल से नीचे गिर रहा है। गाइस यहाँ पर एक टाइम था 300 के अराउंड ये शेयर ट्रेड कर रहा था, 200 के अराउंड शेयर ट्रेड कर रहा था, 100 रुपीज़ तक भी गया, 150 100 रुपीज़ तक भी गया, बट उसके बाद और गिरावट इसमें आई। जब जब स्टॉक ने अच्छी बढ़त बढ़ने की कोशिश की उसके बाद गिरावट है। बट गाइस यहाँ पर हमारी किस्मत अच्छी है कि शेयर हमें सस्ते में मिल रहा है। बिल्कुल डिविडेंड के मामले में भी एक बेहतरीन शेयर है गाइस। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि किस लेवल पे बाय करना चाहिए। सो गाइस यहाँ पर क्लियरली अगर मैं कहूँ तो एक बाइंग लेवल है 81 रुपीज़ का, 81 रुपीज़ के अराउंड के लेवल पे बाय कर सकते हो। उसके पीछे का एक सिंपल सा रीज़न है, यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सीजन तो अच्छी बढ़त देखने को मिली नो डाउट। यहाँ पर अगर देखें पहले साइडवेज कंसोलिडेट कर रहा था, इस लेवल को ब्रेक करते से ही मार्केट भी मॉर्निंग में गैप अप हुआ, उसके बाद अच्छे रिटर्न्स दे दिए हैं। जो टारगेट्स हम पहले डिस्कस कर रहे थे वो टारगेट्स हमारे अच्छे हुए, 84 रुपीज़ तक तो ये गया। 85 का टारगेट था बट eighty five, eighty four rupees के अराउंड से ही गिरावट स्टार्ट हो गई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंडियन मार्केट भी नेगेटिव रहा। तो गाइस यहाँ पर लेवल्स हैं, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है तो हल्की सी बढ़त आएंगी बट एक प्रेशर के साथ, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो 81 रुपीज़ के लेवल्स हैं, यहाँ पर एक गैप अप हुआ है, बिल्कुल यहाँ पर एक गैप अप हुआ है 82.20 रुपीज़ के अराउंड यह शेयर गया। तो ये जो गैप है जैसे ही सडन ये फील होता है तो बिल्कुल आप बाय की ओर जा सकते हो। तो गाइज़ यहाँ पर बाइंग कर सकते हो, but as a long term के पर्पज़ के हिसाब से अगर देखी जाए तो स्टॉक में एक बड़ा ब्रेकआउट, अ, मिले, यहाँ पर स्टॉक सस्टेन करे तो बिल्कुल बाय कर सकते हो।
यहाँ पर बिल्कुल इस पर्टिकुलर लेवल पे मैं बात कर रहा हूँ गाइस, वन वीक के टाइम फ्रेम पर एक ब्रेकआउट का हम वेट कर रहे हैं, ब्रेकआउट मिलता है तो इससे भी बड़े लेवल्स अचीव हो सकते हैं। यहाँ पर स्टॉक गिरा, यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई, यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई, यहाँ से गिरावट आई और गाइस यहाँ से गिरावट आई और एक यहाँ पर जो ये पॉइंट है ये है हमारा रीटेस्ट पॉइंट, बिल्कुल एक रीटेस्ट पॉइंट है और बिल्कुल यहाँ से रीटेस्ट करके ऊपर की ओर जा रहा है। तो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक बिल्कुल ऊपर की ओर जाएगा। वन हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ के अराउंड के जो लेवल्स हैं इसी तरीके से यहाँ पर अचीव हो सकते हैं। और गाइस बड़े लेवल्स की मैं बात करूँ, बड़े लेवल्स की मैं बात करूँ, यहाँ से स्टॉक में सपोर्ट है, यहाँ से स्टॉक में सपोर्ट है, यहाँ से सपोर्ट है, यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से रिजेक्शन, फाइनली इस ट्रेड लाइन को किया ब्रेकआउट, ब्रेकआउट किया स्टॉक ने अच्छे हाइज लगा और यहाँ पर कर रहा है रीटेस्ट। जैसे मैंने बोला कि एक रीटेस्ट पॉइंट है, तो यहाँ से जो टारगेट होंगे ना गाइस वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ को भी यहाँ पर क्रॉस कर देंगे, इतनी एबिलिटी इस शेयर में है। तो बिल्कुल सेल का target as a long term के पर्पज़ से थ्री हंड्रेड तक भी जा सकता है। बढ़ते आगे, अब बात होंगी गेल इंडिया लिमिटेड के बारे में। गेल इंडिया बिल्कुल गवर्नमेंट के बेहतरीन शेयर्स में से एक है। नाइन्टी सिक्स पॉइंट फिफ्टीन रुपीज़ के अराउंड क्लोजिंग दिए है, यहाँ पर बीस पैसे तक की बढ़त है ट्वेंटी वन परसेंट के हिसाब से। लॉन्ग टर्म का सीधा लेवल अगर मैं बताऊँ तो यहाँ पर आने वाले टाइम में stock one thirty one forty rupees तक भी जा सकता है। हालांकि टारगेट बड़े रखना चाहिए, वन फिफ्टी के अराउंड के टारगेट यहाँ पर रख सकते हो। अगर वन फोर्टी का लेवल ब्रेक होता है तो इस तरह तक जाएगी जाएगा। यहाँ पर ये पैटर्न बन रहा है वन मंथ के पॉइंट पॉइंट वन मंथ के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर बन रहा है सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न, बिल्कुल नीचे आया ऊपर गया फिर नीचे आया फिर ऊपर जा रहा है। तो गाइज यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ का जो लेवल है, हंड्रेड रुपीज़ का जो लेवल है ब्रेक होता है तो वन थर्टी, वन फोर्टी या फिर वन फिफ्टी का लेवल बिल्कुल यहाँ पर अचीव होगा स्टॉक में। एज ए लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से आप खुद ही देख लो, यहाँ से फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न देखने को मिला, साइड वेज चल रहा है, यहाँ से ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में बड़े मोमेंटम्स यहाँ पर हमें मिलेंगे मिलेंगे। वो यहाँ पर एक सौ दस रुपये का टारगेट रखो अगर ये हंड्रेड के लेवल को ब्रेक करता है तो। सो, काफ़ी कुछ बातें हो चुकी है इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस अगर अभी तक आपने इन शेयर्स का एनालिसिस नहीं किया तो प्लीज़ शेयर का एनालिसिस करके ही इन्वेस्टमेंट करना। Thank you.